Hello guys, welcome to my channel Dilbill very filmy में आप सबको दिल से स्वागत है। आप सब कैसे हैं? हम अच्छे हैं, आशा करते हैं। आज हमारी हिंदी उतना अच्छा, मतलब बहुत अच्छा नहीं है, तो इसके लिए मैं आशा रखती हूँ आप सब मुझे थोड़ा बहुत नज़रअंदाज करेंगे ज़रूर। तो चलिए आज mithun chakraborty के जीवनी के ऊपर कुछ बातें हो जाए। Let start. Mithun mithun chakraborty के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्राप्त कर चुके एक किंवदंती फिल्म अभिनेता, सामाजिक कार्यकर्ता और उद्यमी और राज्यसभा की सांसद भी है। मिथुन ने अपने अभिनय की शुरुआत कला फिल्म मृगया के साथ आरंभ की, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए पहला राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्राप्त हुआ। इन 1980 के दशक में अपने सुनहरे दौर और एक डांसिंग स्टार के रूप में उनके बहुत सारे प्रशंसक बने और खुद खुद को उन्होंने भारत के सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय और प्रमुख अभिनेता के रूप में स्थापित किया। विशेष रूप से इन 1982 में बहुत बड़ी हिट फिल्म डिस्को डांसर में स्ट्रीट डांसर जिसे के भूमिका में उन्होंने लोकप्रिय बनाया। कुल मिलाकर बॉलीवुड की 350 से भी अधिक फिल्मों में अभिनेता के ये अलावा उन्होंने बांग्ला अभिनय किया। उन, उनके अलावा उन्होंने बांग्ला, उड़िया, भोजपुरी भी बहुत सारे फिल्में की। मिथुन मोनार्क ग्रुप के मालिक भी है, जो हॉस्पिटलिटी सेक्टर में कार्यरत है। बॉलीवुड के पहले डांसिंग स्टार mithun chakraborty का जन्म 16 जून इन 1950 को कलकत्ता में हुआ। mithun chakraborty का असली नाम गौरव चक, गौरांग चक्रवर्ती है और इनके फैंस इन्हें प्यार से मिथुन दा और दादा भी कहते हैं। mithun chakraborty ने एक्शन जू एक्शन में जूडो, कराटे को भी हिंदी फिल्मों में लेकर आए। mithun chakraborty ने कलकत्ता से ग्रेजुएशन किया, फिर फिल्म इंडस्ट्री पुणे से एक्टिंग की डिग्री ली। शुरुआत के कुछ सालों में ही mithun chakraborty फाइट सीन और डांस सीन के लिए लोगों में बहुत पहचाने जाने लगे।
फिल्म डिस्को डांसर ने उन्होंने बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री को पहला डांसिंग स्टार बना दिया और उनकी डांसिंग स्टाइल ने भारत में गांव-गांव, गली-गली में धूम मचा दी। अपनी पहले फिल्म मृगया में mithun chakraborty को बेस्ट एक्टर का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला। mithun chakraborty साल 1982 में फिल्म अभिनेत्री योगिता बाली से शादी की। उनके तीन लड़के एक लड़की है। mithun chakraborty ने ने तीन बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, दो बार फिल्म फेयर पुरस्कार और दो बार स्टारडस्ट अवार्ड तथा एक बार स्टार स्क्रीन अवार्ड भी प्राप्त किए थे। परंतु उनके पश्चात उन्होंने अलग ढंग से चलने के लिए स्टाइल, डांस डांस में महारत और फाइटिंग्स में सीन लेकर सदैव लोगों में दिलों दिमाग में बनी रही। इन 1995 में आई फिल्म जल्लाद में उनकी खलनायक का किरदार और सन 2007 में फिल्म गुरु में पेपर एडिटर की किरदार में उन्हें कैरियर के भी जो भीत है वो पत्थर से बन गई। mithun chakraborty ने 1976 में मृणाल सेन द्वारा निर्देशित फिल्म मृगया में मृगया से अपने फिल्मी कैरियर की शुरुआत की, जिससे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए उन्हें राष्ट्रीय फिल्म फेयर से प्राप्त हुआ था। अपनी पहली फिल्म के बाद उन्होंने कुछ साल मसलन दो अनजाने, फूल खिले हैं गुलशन गुलशन और महोगनी भूमिका निभाई, लेकिन इससे उन्हें कोई सम्मान नहीं मिला। बाद में उन्होंने उन्नीस नाइनटीन सेवेंटी के दशक में आखिरी दौर कम बोलने वाली बजट वाली और रविकांत निर्देशक के बनी जासूसी फिल्म सुरक्षा और 1980 के शुरुआतों की दशक के हिट फिल्म तथा हम पाँच और वरदान और जो सुरक्षा फिल्म की असली कड़ी थी, वे प्रमुख भूमिका अदा किया। श्रीदेवी और mithun chakraborty दोनों इस समय शादीशुदा है और गृहस्थ जीवन के आनंद ले रहे थे, लेकिन एक दौर ऐसा भी आया जो बेहद नज़दीक आ गए दोनों। इससे मिथुन की शादीशुदा ज़िंदगी में तूफान आ गया था। मिथुन और श्रीदेवी ने हालांकि इसकी पुष्टि भी नहीं की और खंडन भी नहीं किया, लेकिन तब गॉसिप की ऐसी आंधी चली कि इस बार को सब लोगों ने सच माना था। मिथुन और श्रीदेवी आग उठा इन, जाग उठा इंसान के साथ काम कर रहे थे और इसी बीच दोनों एक दूसरे की नज़दीक आ गए। बीजेपी के तृणमूल कांग्रेस की सांसद mithun chakraborty ने राज्यसभा से इस्तीफा दिया था। तृणमूल के नेताओं ने उन्हें इस्तीफा देने के बावजूद भी उनकी अच्छे स्वास्थ्य के लिए शुभकामनाएँ करते रहे। तृणमूल कांग्रेस के मुताबिक mithun chakraborty स्वास्थ्य खराब ने स्वास्थ्य के कारणों की वजह से इस्तीफा दिया है। ऐसे ही मिथुन राज्यसभा से कई बार पत्र देकर छुट्टी मांग कर चुके थे। डिस्को डांसर के नाम ये महारत बॉलीवुड अभिनेता mithun chakraborty एक्टिंग के साथ साथ बड़ी बिजनेसमैन भी मानी जाती है। मिथुन भले ही आजकल फिल्मों में ना फिल्में ना करती हो, लेकिन देश के अमीर एक्टरों में उनका नाम आता है। mithun chakraborty का कारोबार करीब दो दो सौ पचास करोड़ रुपए का है। वे मोनार्क ग्रुप ऑफ होटल्स के मालिक हैं। उनकी कई शहरों में बड़ी बड़ी होटल्स हैं। मिथुन का ऊटी में एक फाइव स्टार होटल है, जिसके अलावा मौजूद और साउथ कई शहरों में उनकी आलीशान होटल है। मिथुन एक प्रोडक्शन कंपनी भी मालिक है और फोर्ब्स मैगजीन के अनुसार 2012 से 2013 के बीच मिथुन ने करीब 100 करोड़ रुपया की कमाई की थी। इसके अलावा मिथुन की दे, देश के कई शहरों में आलीशान प्लॉट भी है। मुंबई में भी कई उनकी कई प्लॉटें हैं। कलकत्ता तोपसिया रोड में मिथुन का एक अपना घर है। वहीं उनकी गृहनगर शांतिपुर में भी उनका पुराना घर है, जहां उनका बचपन बीता था। मिथुन का कोई गॉडफादर नहीं है। अनेक और उनके और शाहरुख खान के एक बात दोनों में कॉमन पाए जाते हैं कि दोनों ही एक साधारण से परिवार में आते हैं और टैलेंट की दम पर बॉलीवुड में अपना मुकाम हासिल किया। आज भी mithun chakraborty फिल्मों में आते हैं। फिल्मों के अलावा वो dance show, dance India dance show में भी दिख जज बने हैं। मिथुन का एक ट्रिप टिपिकल बंगाली है। mithun chakraborty मिथुन दा एक टिपिकल बंगाली है। उनकी बोलचाल से लेकर हिंदी में भी बंगाली एक्ट मन बंगाली बहुत ज़्यादा था, लेकिन फिर भी वो एक के बाद एक कई फिल्म हिट फिल्म देते गए। इन 1993 लेकर 1998 तक के बीच मिथुन ने लगभग 30 से भी ज़्यादा फिल्म लगातार फ्लॉप दी, फिर भी उन्होंने बारह फिल्म साइन की और सोच सकते हैं उन्हें किस कदर अपने स्टारडम को एंजॉय किया।
क्रिटिक्स ने उन्हें बॉलीवुड का मिरेकल कहते हैं। बंगाली लेखक भी मिथुन के लाइफ के ऊपर कम प्रभावित नहीं थे। मिथुन पर बंगला भाषा में पाँच किताब लिखी जा चुकी है। फैज़ ने मिथुन दा को जिसे डांसर के नाम दिया। मिथुन ने एक के बाद एक गानों पर डांस से पूरे भारत को नचाते हुए कई कसर नहीं छोड़ी। ऐसा नहीं कि वो एक्टर बनना है उनके लिए बहुत आसान था। वो हेलेन की असिस्टेंट थे। एक बार मिथुन ने कहा था कि उन्हें खुद नहीं पता था कि आगे वो खाना खा पाएँगे या नहीं। हर फर हर परफॉर्मेंस के बाद वही सोचते सोचते वो काश कोई बड़ी हस्ती मेरा डांस देख ले और इसका मुझे फ़ायदा मिले। मिथुन ऐसे एक्टर है जिन्होंने कभी बॉलीवुड से दूसरी नहीं बनाई। उनकी दूसरी बार, दूसरी पारी शानदार, उसकी दूसरी पारी भी बहुत शानदार रही। Mithun Chandni Chowk to China, जो ओ माई गॉड और गुरु सहित कई दमदार फ़िल्म के अभिनय नज़र, अभिनय करते नज़र आए। मिथुन के बड़े बेटे मिमो साल 2008 में जिमी नामक फ़िल्म में बॉलीवुड में एंट्री किया। फिर उन्होंने वो फ़िल्म भी फ्लॉप निकली होने से कारण अपना नाम बदलकर महाक्षय नाम लिया। जिमी के बाद अब तक, जिमी के अब तक the murder, haunted three D, Loot और एनिमी जैसी फ़िल्मों में काम कर चुके थे। इसी साल उनकी फ़िल्म इश्क दरिया में ही रिलीज़ हुए थे। मीमो भी छोटे भाई रिमो जो साल 2008 में ही फ़िल्म कभी फिर कभी में mithun chakraborty का यंग वर्ज यंग वर्जन देखे गए हैं। बता दें कि रिमो अभी फ़िल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रहे हैं। उन्होंने भी अपना नाम बदलकर अमश्वय चक्रवर्ती रख लिया। अब बात करते हैं मिथुन के सबसे छोटे बेटे नमाशी और बेटी दिशा दिशानी। दोनों अभी फ़िलहाल पढ़ाई कर रहे हैं। 2013 में दिशानी पिता mithun chakraborty के साथ डांस इंडिया डांस के सेट पर दिखाई गया था। इसके अलावा 2013 साल में महाक्षय की फ़िल्म एनिमी प्रीमियर में भी मिथुन की पूरा परिवार को नज़र आया था। तो दोस्तों, आपको मेरा ये पेशकश कैसा लगा और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, थोड़ा शेयर लाइक ज़रूर कीजिए। और आप सबको हमने दिल से धन्यवाद पूरा वीडियो सुनने के लिए। Thanks for watching.